हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GK tracker पर। देखिए फ्रेंड्स, जो हमारी सीरीज चल रही थी top previous year G K G S questions का, आज उसका उनपचासवां भाग है। ठीक है, इस वीडियो के अंदर, इस सीरीज़ के अंदर हम पिछले जो साल के पेपर्स हैं, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं उनको करते हैं। ठीक है, अलग अलग एग्जाम के क्वेश्चंस को मैं यहाँ पर लेकर आता हूँ। ये सभी पेपर में आए हुए क्वेश्चंस हैं। इस वीडियो के अंदर भी हम महत्वपूर्ण पचास क्वेश्चंस को देखेंगे, वो भी एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक बाकी के जो अड़तालीस पार्ट हैं उनको नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट में जाके आप उनको देख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट ये सीरीज है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं आज का। किस अधातु को गंधक का फूल कहा जाता है? गंधक का फूल कहा जाता है सल्फर को। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला है, राष्ट्रपति किस सूची के विषयों पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है? तो प्रेसिडेंट को राज्य सूची के किसी भी विषय पर अध्यादेश जारी वो नहीं कर सकते हैं। ये इनका क्या है, अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है कि राज्य सूची में ये अध्यादेश जारी नहीं कर सकते हैं। ठीक है, एक और प्रश्न बनता है कि राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद के तहत प्राप्त है? तो अनुच्छेद एक सौ तेईस के तहत प्रेसिडेंट को जो अध्यादेश है, ऑर्डिनेंस है, वो ये पारित कर सकते हैं। ठीक है, और एक और प्रश्न पूछा जाता है कि यदि संसद सत्र में वापस आ जाए, संसद के सत्र चलने लगे, तो कितने अवधि की होती है इस अध्यादेश की? तो इसकी अवधि होती है केवल छः हफ्ते। ठीक है, छः हफ्ते तक ये रह सकता है। अगर उसके अंदर अंदर इसको संसद ने पारित नहीं किया तो ये अपने आप ही खत्म हो जाता है। ठीक है, अगला है, वर्षा के जल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? वर्षा के जल में पाया जाता है विटामिन बी। अगला है, संस्कृत व्याकरण की रचना किसने की थी? तो देखिए, संस्कृत व्याकरण की रचना की थी पाणिनि ने। इनकी रचना का नाम क्या है? वो है अष्टाध्यायी। ठीक है, इनकी रचना है अष्टाध्यायी। अगला है, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत ने पोखरण में कितने परमाणु परीक्षण किए थे? तो देखिए, उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत ने अपना परमाणु परीक्षण किया था। यहाँ पर भारत ने कितने किए थे? पाँच किए थे। ठीक है, पांच परमाणु परीक्षण किए थे भारत ने पोखरण में। पोखरण कहाँ है? ये राजस्थान में आता है। ठीक है, और नाइनटीन नाइंटी एट में इस जो ऑपरेशन था, इसका नाम क्या था? इसका नाम था ऑपरेशन शक्ति। तो आपको पूछा जा सकता है कि नाइनटीन नाइंटी एट में जो परमाणु परीक्षण किया गया था उसका कोड नेम क्या था? तो उसका कोड नेम था ऑपरेशन शक्ति। ऐसे ही जो भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण किया था नाइनटीन सेवेंटी फोर में, उसका कोड नेम क्या था? तो उसका कोड नेम था स्माइलिंग बुद्धा। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, भारत ने पहला कब किया था अपना? नाइनटीन सेवेंटी फोर में किया था, जिसका कोड नेम था स्माइलिंग बुद्धा। अगला है, लोकनायक के नाम से किसे जाना जाता है? तो लोकनायक के नाम से जाने जाते हैं जयप्रकाश नारायण। ठीक है, मलिका ए जमानी किसकी उपाधि थी? तो ये जो उपाधि दी गई थी ये दी गई थी किसको? नूर जहां को ये उपाधि मिली हुई थी। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है, मलिका ए जमानी। अगला है, मानव शरीर के लिए फास्फोरस की दैनिक आवश्यकता कितनी होती है? तो मानव शरीर के लिए जो फास्फोरस है इसकी दैनिक आवश्यकता कितनी है? वन पॉइंट टू ग्राम। देखिए, हमारे शरीर को कुछ खनिजों के, कुछ तत्वों की आवश्यकता होती है अपने दैनिक कार्यों के लिए। ठीक है, तो ऐसे ही हमें फास्फोरस एक दिन में लगभग कितना चाहिए? लगभग वन पॉइंट टू ग्राम हमको फास्फोरस की आवश्यकता होती है। अन्य पदार्थों की, अन्य तत्वों की बात करें तो एन ए सी एल यानी कि जो सोडियम क्लोराइड होता है उसकी हमें लगभग दो से पाँच ग्राम आवश्यकता होती है। ठीक है, दो से पाँच ग्राम।
दूसरे की बात करें जो पोटेशियम है, पोटेशियम हमको लगभग एक ग्राम चाहिए होता है, ठीक है। कैल्शियम की बात करें तो वन पॉइंट टू ग्राम हमको लगभग कैल्शियम चाहिए होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। एक और प्रश्न पूछा जाता है इन्हीं तत्वों से संबंधित कि जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं, ठीक है, जो गर्भवती महिलाएं होती हैं, उनमें किन तत्वों की कमी हो जाती है, तो उनमें कैल्शियम और आयरन की उनमें कमी हो जाती है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला है असमत बेगम कौन थी? तो देखिए जो ये असमत बेगम थी ये नूरजहां की माँ थी, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। कौन थी असमत बेगम? नूरजहां की माँ थी। और ये क्यों प्रसिद्ध हैं? ये प्रसिद्ध इसलिए हैं कि गुलाब से इतर निकालने की प्रक्रिया, इतर निकालने की विधि गुलाबों से किसने खोजी थी? असमत बेगम ने ही खोजी थी, ठीक है। और अगर हम बात करें नूरजहां की, तो नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? कई बार पेपर में पूछा जाता है। मेहरुनिसा नूरजहां का वास्तविक नाम था और ये जहांगीर की पत्नी थी, ठीक है। जहांगीर ने ही मेहरुनिसा को नूरजहां की उपाधि दी थी, ठीक है। अगला है किस नृत्यांगना को रविंद्रनाथ टैगोर ने कथक साम्राज्ञी कहा था? तो कथक साम्राज्ञी कहा गया था सितारा देवी को। किसने कहा था? रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। और जिस वक्त रविंद्रनाथ टैगोर ने इनको कथक साम्राज्ञी कहा था, इनकी उम्र महज उस वक्त सोलह वर्ष की थी, ठीक है। अगर इनकी बात करें तो इनको उन्नीस सौ पचहत्तर में नाइनटीन सेवेंटी फाइव में पद्मश्री से इनको सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है फ्रेंड्स। दो हज़ार चौदह में इनकी डेथ हो चुकी है। अगला है दो देशांतरों के मध्य की दूरी क्या कहलाती है? देखिए दो देशांतर रेखाएं होती क्या हैं? देखिए जैसे ग्लोब होता है और नॉर्थ और साउथ को मिलाने वाली, इधर ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल, इन्हीं रेखाओं को क्या बोला जाता है? देशांतर रेखाएं बोला जाता है। और इनकी जो ये बीच की दूरी होती है, इस दूरी को क्या बोला जाता है? गोरे इनको बोला जाता है, ठीक है। और अगर बात की जाए इनकी दूरी के बीच की ये जो दूरी है, इसकी दूरी कितनी होती है, मतलब कितने किलोमीटर में होता है ये, तो लगभग एक सौ ग्यारह किलोमीटर के आसपास ये दूरी होती है, ठीक है। एक सौ ग्यारह किलोमीटर वन पॉइंट थर्टी two करीब है ये, ठीक है। तो आपको ये भी ध्यान में रखना है। और अगर बात की जाए देशांतरों से संबंधित एक प्रश्न और पूछा जाता है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि किसी भी स्थान का समय ज्ञात करने के लिए किसके आधार पर किसी भी स्थान का समय ज्ञात किया जाता है, वो है देशांतरों का, ठीक है। यानी कि अगर आपको किसी भी जगह का समय ज्ञात करना है तो अगर आपको देशांतरों की स्थिति बता दी जाए कि वहाँ पर कौन सी देशांतर है, आप समय वहाँ पर ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। एक और प्रश्न पूछा जाता है कि एक डिग्री देशांतर जाने में कितना समय लगता है या कितना समय होता है, तो एक डिग्री देशांतर कवर करने में कितना समय लगता है? चार मिनट का समय वहाँ पर लगता है, ठीक है फ्रेंड्स। अगला है हिंदू पर पादशाही का सिद्धांत किसने विकसित किया था? तो हिंदू पर पादशाही का सिद्धांत किसने शुरू किया था? बाजीराव प्रथम ने। बाजीराव प्रथम जो था ये मराठों में थे, ठीक है, पेशवा थे ये वहाँ पर, और बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध पेशवा इनको माना जाता है, ठीक है। एक तो इसलिए माना जाता है कि ये दिल्ली पर आक्रमण करने वाले पहले पेशवा थे, ठीक है। सत्रह सौ सैंतीस में इन्होंने दिल्ली पर आक्रमण किया था। उस समय जो मुगल बादशाह था वो कौन था? मोहम्मद शाह था, जिसको इन्होंने हरा दिया था, ठीक है। दूसरी चीज़ जिसके लिए ये प्रसिद्ध थे, एक तो काफ़ी वीर तो थे ही, जो इनके साथ में संबंध बना था मस्तानी नाम की एक महिला थी, तो उसके साथ भी ये काफ़ी चर्चा में रहे थे। तो आपको प्रश्न पूछा जाता है कि कौन से पेशवा मस्तानी नामक महिला के साथ संबंध के कारण चर्चा में रहे थे? बाजीराव प्रथम, ठीक है।
अगला है भूदान आंदोलन किसने शुरू किया था? देखिए भूदान आंदोलन जो था इसकी शुरुआत की थी विनोबा भावे ने। इसकी शुरुआत कब की थी? नाइनटीन फिफ्टी वन में इसकी शुरुआत की गई थी। और कहाँ इसकी शुरुआत की गई थी? तो तेलंगाना में इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। यह भी आपको ध्यान में रखना है। कई बार प्रश्न बन जाएगा कि भूदान आंदोलन की शुरुआत कहाँ हुई थी? तेलंगाना में। कब हुई थी? नाइनटीन फिफ्टी वन में। और एक और प्रश्न है कि इस आंदोलन के तहत भूमि दान देने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो वो थे रामचंद्र रेड्डी, ठीक है। ये भी आपको ध्यान में रखना है। विनोबा भावे पहले व्यक्ति हैं जिनको रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला था, ठीक है। पहले भारतीय भी हैं, ठीक है, पहले भारतीय व्यक्ति हैं जिनको रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला था। अगला है कोयले का सर्वाधिक भंडार कहाँ है? तो कोयला का सर्वाधिक भंडार है छत्तीसगढ़ में है ये, ठीक है। कोयला को उद्योग की रोटी और काला सोना भी बोला जाता है। आपको प्रश्न पूछा जाएगा कि काला सोना किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है कोयला को, या फिर उद्योग की रोटी किसको कहा जाता है? कोयला को। अगला है वसा का पाचन के कौन सा एंजाइम करता है? वसा यानी कि फैट, और फैट का जो डाइजेस्ट करता है, फैट का जो पाचन करता है वो कौन सा एंजाइम है? वो है लाइपेज। शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव किसके द्वारा शुरू किए गए थे? तो देखिए जो ये दो उत्सव शुरू किए गए थे ये शुरू किए थे बाल गंगाधर तिलक ने, ठीक है। गणेश उत्सव की शुरुआत उन्होंने अठारह सौ तिरानवे में की थी और शिवाजी उत्सव की शुरुआत उन्होंने अठारह सौ पचानवे में की थी, ठीक है। और इसी के साथ एक और चीज़ बाल गंगाधर तिलक से संबंधित पूछी जाती है कि इन्होंने दो अखबारों को भी शुरुआत किया था। कौन सा था? एक तो था केसरी और एक था मराठा, ठीक है। मराठा और केसरी। केसरी किस भाषा में प्रकाशित होता था? तो जो केसरी था ये मराठी भाषा में प्रकाशित होता था और जो मराठा था ये अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित होता था। थोड़ा कंफ्यूजिंग है यहाँ पर, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, आपको इसको लेकर चलना है, आराम से इसको क्लियर करते हुए चलना है, ठीक है। बेहतर ध्यान रखना है कि जो मराठा अखबार था ये मराठी में नहीं था, ये अंग्रेजी में था, ठीक है। तो ये दोनों अखबारों की शुरुआत किसने की थी? बाल गंगाधर तिलक ने। अगला है अमेरिका को किस वर्ष स्वतंत्रता प्राप्ति हुई थी? तो अमेरिका आज़ाद हुआ था सत्रह सौ छिहत्तर में और उस दिन डेट कौन सी थी? उस दिन डेट थी चार जुलाई, ठीक है। अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। अगला है इंडिया विंस फ्रीडम किसकी पुस्तक है? तो ये जो किताब लिखी गई है इंडिया विंस फ्रीडम, ये लिखी है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने और ये भारत के पहले शिक्षा मंत्री हैं, ठीक है। आपको अगर प्रश्न पूछा जाता है कि भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे तो वो थे मौलाना आज़ाद, ठीक है। अगला है कौन सा ग्रह पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा करते हैं? तो देखिए कौन से ग्रह करते हैं जो पूर्व से पश्चिम। देखिए जितने भी मैक्सिमम ग्रह आपको पता होगा अर्थ कैसे घूमती है, अर्थ भी पश्चिम से पूर्व घूमती है, यानी कि अर्थ कैसे घूमती है, एंटी क्लॉकवाइज घूमती है, पश्चिम से पूर्व की ओर। लेकिन जो अन्य ग्रह हैं, जो अन्य ग्रह हैं, जो दो ग्रह हैं शुक्र और यूरेनस, यूरेनस यानी कि अरुण, ये दोनों ग्रह कैसे घूमते हैं? ये क्लॉकवाइज घूमते हैं, यानी कि पूर्व से पश्चिम की ओर घूमते हैं। तो आपको प्रश्न पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा ग्रह क्लॉकवाइज घूमता है, इनमें से कौन सा ग्रह एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, या पूर्व से पश्चिम बोल देगा या पश्चिम से पूर्व बोल देगा। आपको ध्यान में रखना है। बाकी सभी ग्रह कैसे घूमते हैं, जो अन्य ग्रह हैं वो घूमते हैं एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, पश्चिम से पूर्व, और ये दो ग्रह शुक्र और यूरेनस ये पूर्व से पश्चिम घूमते हैं, ठीक है।
अगर हम बात करें शुक्र ग्रह की, तो देखिए शुक्र ग्रह से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो बनते हैं पेपर में। पहला, ये अर्थ का सबसे निकटतम ग्रह है, ठीक है। दूसरा, ये सबसे गर्म ग्रह है। तीसरा, इसको भोज शाम का तारा, ठीक है, सांझ का तारा और भोर भोर का तारा भी इसको बोला जाता है। पृथ्वी की बहन भी इसको बोला जाता है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है चारों, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है शुक्र से संबंधित। और एक और महत्वपूर्ण बात, शुक्र का कोई भी उपग्रह नहीं है, ठीक है। दो ग्रह कुल ऐसे हैं हमारे सौरमंडल में जिनका कोई भी उपग्रह नहीं है, एक है शुक्र, दूसरा कौन है वो आप मुझे कमेंट करके बताएं, ठीक है। और अब बात करते हैं यूरेनस के बारे में। तो देखिए यूरेनस जो है ये हमारे सौरमंडल का तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है। जुपिटर और सैटर्न के बाद इसी का नंबर आता है, ठीक है। इसकी खोज विलियम हर्शल ने की थी सत्रह सौ इक्यासी में, इसकी खोज की गई थी विलियम हर्शल के द्वारा, ठीक है। और ये अपनी एक्सिस पर इतना ज़्यादा झुका हुआ है कि इसको लेटा हुआ ग्रह भी बोला जाता है। तो आपको पूछा जाता है प्रश्न कई बार, देखिए ऐसे प्रश्न आपने सुने होंगे कि ग्रीन प्लेनेट किसको बोलते हैं, नीला प्लेनेट किसको बोलते हैं, लाल ग्रह किसको बोला जाता है। ऐसे ही प्रश्न आता है लेटा हुआ ग्रह किसको बोला जाता है, यूरेनस को, ठीक है। और जो इसका उपग्रह है उसका नाम है टाइटेनिया, ठीक है। तो टाइटेनिया किसका उपग्रह है, यूरेनस का। अगला है, किस राज्य में शहरी जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? तो शहरी जनसंख्या का जो प्रतिशत है वो सर्वाधिक कहाँ है, वो है गोवा के अंदर। किस साम्राज्य को मध्य युग का प्रथम हिंदू साम्राज्य कहा जाता है? तो वो कहा जाता है विजयनगर साम्राज्य को, ठीक है। विजयनगर साम्राज्य का महानतम शासक कौन था? कृष्णदेव राय था। किस वंश का था? तुलुवा वंश का था। कब इसकी स्थापना होती है? तो जब मोहम्मद बिन तुगलक दिल्ली की गद्दी पर बैठे होते हैं तेरह सौ छत्तीस या सैंतीस के समथिंग, वहां पर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना होती है। और कौन करता है? हरिहर और बुक्का, ठीक है, ये हम इसको देख चुके हैं। अगला है, सोडियम को किसमें रखकर संचित किया जाता है? तो सोडियम को किसमें रखकर जमा किया जाता है? वो है मिट्टी के तेल में। वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार होने का कारण क्या है? तो वर्षा की बूंदें गोलाकार क्यों होती हैं? सरफेस टेंशन के कारण, ठीक है, पृष्ठ तनाव के कारण। अगला है, विश्व की सबसे ऊंची चोटी किस देश में स्थित है? तो विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वो है माउंट एवरेस्ट। ये कहाँ है? नेपाल में है, ठीक है। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर है, ठीक है। कहीं कहीं पर आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर भी बोली होती है, ठीक है। आप ऑप्शन देख लेना, उस हिसाब से आप टिक करना। अगला है, आदर्श वोल्ट मीटर वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है? तो जो आइडियल वोल्ट मीटर होता है, आदर्श वोल्ट मीटर होता है, उसका जो प्रतिरोध होता है वो कितना होता है? इनफाइनाइट होता है, यानी कि अनंत होता है। अगला है, शिक्षा किस सूची का विषय है? तो जो शिक्षा है, जो एजुकेशन है, ये किस सूची में आता है? यह आता है समवर्ती सूची में, यानी कि शिक्षा के ऊपर राज्य सरकार भी कानून बना सकती है और केंद्र सरकार भी कानून बना सकती है। आप मुझे कमेंट करके ये बताएं कि समवर्ती सूची को भारत के संविधान में किस देश के संविधान से लिया गया है, ठीक है। ये हम हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन वाली क्लासेस थ्योरी की उसमें मैं आपको ये बता चुका हूँ, ठीक है।
अगला प्रश्न है, यूटोपिया की रचना किसने की है? तो देखिए ये जो यूटोपिया है, यूटोपिया की रचना की है सर थॉमस मूर ने, ठीक है। ये एक किताब है, ठीक है। यूटोपिया का मतलब होता है कि ऐसा समाज या ऐसी जगह जहाँ पे हर कोई खुश है, ठीक है, यानी कि आदर्श समाज। तो इसकी रचना किसने की है? थॉमस मूर ने। अगला है, दूसरे आंग्ल मैसूर युद्ध का अंत किस संधि के साथ हुआ था? तो दूसरा जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था ये मंगलौर की संधि के साथ समाप्त हुआ था, ठीक है। मंगलौर की संधि आपको डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि मंगलौर की संधि कब हुई थी? ये संधि हुई थी सत्रह सौ चौरासी में, ठीक है। और जो दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध था इसकी शुरुआत होती है सत्रह सौ अस्सी में, यानी कि दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध कब से कब तक चलता है? सत्रह सौ अस्सी लेकर सत्रह सौ चौरासी तक, ठीक है। पहला कब चलता है? तो पहला जो आंग्ल मैसूर युद्ध होता है वो सत्रह सौ सड़सठ से लेकर सत्रह सौ उनहत्तर तक चलता है, ठीक है। दूसरा मैंने आपको अभी बताया, इसी युद्ध में जो दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध था इसी में जो हैदर अली था वो मारा जाता है। किस कौन था इसमें अंग्रेज? वो था वॉरेन हेस्टिंग, ठीक है। उसके उसके साथ ही दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध होता है। फिर होता है तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध। तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध कब होता है? सत्रह सौ बयानवे से सत्रह सौ नब्बे से लेकर बयानवे तक। और यहाँ पर होती है श्रीरंगपट्टनम की संधि। किस किस के बीच होती है? टीपू सुल्तान और कॉर्नवालिस के बीच में। और फिर होता है आखिरी वाला चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ निन्यानवे में होता है और ये समाप्त होता है टीपू सुल्तान की मृत्यु के साथ, ठीक है। तो टीपू सुल्तान की मृत्यु किस युद्ध में होती है? चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध में होती है। और अंग्रेज कौन था इस समय? जो governor था उस समय वेलेजली था, ठीक है। अगला है, पाशुपत संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो पाशुपत संप्रदाय की स्थापना की थी लकुलिश ने, ठीक है। जो शैव धर्म है, जो शैव हैं, उनका सबसे प्राचीन संप्रदाय इसको माना जाता है और इसके संस्थापक कौन थे? लकुलिश थे। लकुलिश को शिव भगवान के जो अट्ठारह अट्ठारह अवतार हैं उन्हीं में से एक इनको माना जाता है, ठीक है। ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला है, बॉल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो बॉल पेन जो होता है ये सिद्धांत जो इसका है वो है केशिक तत्व और पृष्ठ तनाव, यानी कि जो कैपिलरी सिद्धांत है और जो सरफेस टेंशन सिद्धांत है उसके ऊपर ये कार्य करता है। अगला है, वैष्णव धर्म का प्रमुख ग्रंथ कौन सा है? तो वैष्णव धर्म का जो प्रमुख ग्रंथ है वो है भागवत पुराण। अगला है, किसे जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी कहा जाता है? यहाँ पर इसको कड़ी कर देना, ठीक है। तो जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी कहा जाता है वायरस को। अगला है, उन्नीस सौ इक्यावन में गठित प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो वो थे के सी नियोगी, ठीक है। जब पहला वित्त आयोग का गठन किया गया था ये किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है, और इसके अध्यक्ष थे के सी नियोगी। वित्त आयोग का गठन आपको कई बार पूछ लिया जाता है कि कितने साल में किया जाता है, तो हर पाँच साल में वित्त आयोग का गठन किया जाता है, ठीक है, दो सौ अस्सी आर्टिकल के तहत। अभी वर्तमान में वित्त आयोग कौन सा चल रहा है और इसके अध्यक्ष कौन है वो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अगला है, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए गदर पार्टी की स्थापना सैन फ्रांसिस्को में की गई थी, ठीक है। इसका मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को में है और इसकी स्थापना किसने की थी? लाला हरदयाल ने इसकी स्थापना की थी।
अगला है एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो प्रसिद्ध जो कैलाश नाथ मंदिर है ये कहाँ स्थित है? एलोरा में है और इसका निर्माण कराया था कृष्ण प्रथम ने। अगला है पानी का पृष्ठ तनाव अपमार्जक मिलाने पर कैसा होता है? तो अपमार्जक यानी कि जब हम उसके अंदर कोई डिटर्जेंट मिला दें, ठीक है, या कोई अशुद्धियां मिला दें तो कैसा हो जाता है, उसका सरफेस टेंशन घट जाता है, ठीक है। अगला है सती प्रथा पर किस वर्ष रोक लगी थी? तो सती प्रथा पर रोक लगी थी अठारह सौ उनतीस में और उस समय भारत का जो governor था वो कौन था? विलियम बेंटिक था, ठीक है। अगला है विश्व की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? तो विश्व की सबसे चौड़ी नदी है वो है अमेज़न, ठीक है। महाकवि तुलसीदास किस राजा के राज्यकाल में प्रसिद्ध हुए थे? तो जो तुलसीदास थे ये किसके समकालीन थे? ये समकालीन थे अकबर के, ठीक है। अगला है हृदय संबंधी रोग एवं उच्च रक्तचाप की बीमारियां किस पोषक तत्व की अधिकता से होती हैं? तो देखिए अगर आपके शरीर में वसा अधिक हो जाता है, किसी के भी शरीर में वसा की मात्रा अगर अधिक हो जाती है तो उसको दिल से संबंधित प्रॉब्लम्स वहाँ पर शुरू हो जाती हैं। विश्व वन्यजीव निधि का शुभंकर क्या है? विश्व वन्यजीव निधि यानी कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इसको बोला जाता है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। और इसका जो शुभंकर है, इसका जो मैस्कॉट है वो कौन है? वो है पांडा, ठीक है। अगला है बांदीपुर टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो जो बांदीपुर का टाइगर रिजर्व है, बांदीपुर, ये कहाँ स्थित है? ये कर्नाटक में स्थित है। सेवा सदन नामक संस्था के संस्थापक कौन थे? तो सेवा सदन की स्थापना की थी जी एम मलाबारी ने। अगला है पुष्यमित्र शुंग किस मौर्य वंश का मौर्य शासक का सेनापति था? तो जो पुष्यमित्र शुंग था ये बृहद्रथ का सेनापति था। बृहद्रथ अंतिम मौर्य शासक था और इसी की हत्या करके पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी। अगला है उत्प्रेरक की खोज किसने की थी? तो देखिए उत्प्रेरक की खोज की थी ब्रजिलियस ने। जैसे केमिस्ट्री में क्या होता है कि कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जैसे कैटलिस्ट होते हैं, ठीक है, कैटलिस्ट होते हैं, वो क्या करते हैं, वो रिएक्शन में भाग नहीं लेते लेकिन रिएक्शन की तीव्रता को बढ़ा देते हैं। ऐसे ही जो ये कैटलिस्ट हैं इन्हीं की खोज की गई थी, किसके द्वारा? ब्रजिलियस के द्वारा, ठीक है। कैटलिस्ट क्या होते हैं, कैटलिस्ट क्या करते हैं, वो रिएक्शन में भाग नहीं लेते लेकिन उसके अंदर मतलब उसके अंग नहीं होते हैं, उसके हिस्सा नहीं होते, लेकिन उसके अंदर भाग लेकर वो उसकी तीव्रता को बढ़ा देते हैं, ठीक है। आपको डायरेक्टली प्रश्न ऐसे बनता है कि रिएक्शन की तीव्रता को बढ़ाने वाले जो चीज़ है उनको क्या बोला जाता है, उनको कैटलिस्ट बोला जाता है, ठीक है। किसने इसकी खोज की थी? ब्रजिलियस ने, ठीक है। अगला है राज्यसभा के पहले सभापति कौन थे? तो देखिए राज्यसभा के पहले सभापति कौन थे, वो थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन, यानी कि सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे। आपको पता होगा कि जो राज्यसभा होता है उसका सभापति कौन होता है, भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। तो भारत के जो पहले उपराष्ट्रपति थे वही राज्यसभा के पहले सभापति भी थे, ठीक है। अगला है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है चौबीस दिसंबर को। और अगर हम बात करें विश्व उपभोक्ता दिवस की तो वो मनाया जाता है पंद्रह मार्च को। अमोनिया गैस बनाने की हैबर विधि में कौन सा पदार्थ उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है? तो वो है लोहे का चूर्ण, यानी कि जो आयरन पाउडर होता है उसका प्रयोग किया जाता है उत्प्रेरक के रूप में अमोनिया गैस बनाने की जो हैदर विधि है, ठीक है।
अगला है भारत भारतीयों के लिए है का नारा किस संगठन ने दिया था? तो इस संगठन जो नारा दिया था वो संगठन था आर्य समाज, ठीक है। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी और कब की थी, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अगला है आज का अंतिम प्रश्न, आदर्श अमीटर का प्रतिरोध कितना होना चाहिए? तो जो आइडियल अमीटर होता है इसका जो रेजिस्टेंस कितना होना चाहिए? जीरो होना चाहिए। अभी हमने ऊपर देखा तो जो वोल्ट मीटर होता है उसका कितना होना चाहिए? उसका होना चाहिए इनफाइनाइट, ठीक है, और इसका कितना होना चाहिए? शून्य। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का उनचासवां part top previous year G K G S series का। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसको शेयर भी कीजिए। Thank you friends.